हेलो फ्रेंड, आज मैं दिखाऊंगा टीवी का और एक न्यू फॉल्ट रिपेयर। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं टीवी में किस तरह क्या फॉल्ट हुआ है। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं टीवी का पावर ऑन हो गया और टीवी में जो प्रॉब्लम हुआ है तो आप देख सकते हैं plane raster with Reterceline problem, यही प्रॉब्लम हुआ है। तो फ्रेंड इस तरह का प्रॉब्लम होने का दो तीन कारण है। पहला कारण है वीडियो आउटपुट सेक्शन में जो सीआरटी बोर्ड है यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम होने से ऐसा होता है। दूसरा कारण है ईएसटी ख़राब होने से, और तीसरा कारण है वो मेन आईसी है हमारा टीवी का, वो ख़राब होने से भी ऐसा प्रॉब्लम हो सकते है। टीवी में इसके अलावा और भी कुछ ख़राब होने से भी ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन बहुत ही कम होता है ऐसा। और जो पार्ट्स का नाम बताया है जो सेक्शन का, वही ख़राब होने से ज़्यादातर ऐसा प्रॉब्लम होता है। इसलिए हमें पहले सीआरटी बोर्ड चेक करना होगा, उसके बाद horizontal output section EST check करना होगा, और उसके बाद मेन आईसी बोर्ड सेक्शन हमें चेक करना होगा। तो चलिए पहले सीआरटी बोर्ड का सप्लाई वोल्टेज चेक करके देखते हैं वो ठीक है क्या नहीं। तो फिर टीवी सर्किट में कोई भी सप्लाई वोल्टेज चेक करने के लिए मीटर का जो ब्लैक पोर्ट है इसको यहाँ पे रखना होगा पिक्चर ट्यूब का ग्राउंड के साथ ऐसे। और अब मैं पहले सीआरटी बोर्ड का सप्लाई वोल्टेज चेक करूँगा यहाँ पे। फ्रेंड यहाँ पे वोल्टेज चेक करने से जो पता चला यहाँ का जो टेन वोल्ट सप्लाई और रेड ग्रीन ब्लू का सप्लाई वोल्टेज ओके है, और यहाँ पे red green blue video output signal voltage भी ओके है, वन पॉइंट फाइव वोल्टेज से लेकर टू वोल्टेज तक वो भी ओके है। और यहाँ पे हमारा कलेक्टर का सप्लाई है वीडियो आउटपुट सेक्शन का वन हंड्रेड एट्टी वोल्टेज यहाँ पे नहीं मिल रहा है। आप देखेंगे यहाँ का जो S plus supply AC supply voltage, इसके लिए हमें यहाँ पे मीटर का रेंज चेंज किया, यहाँ पे फाइव वोल्टेज होना चाहिए, वो ठीक है। और इस पॉइंट ग्राउंड है, यहाँ पे कोई सप्लाई नहीं रहते हैं। वोल्टेज प्रॉब्लम यहाँ पे है, वन हंड्रेड एट्टी वोल्टेज हमें नहीं मिल रहा है, तो आप देख सकते हैं ये वोल्टेज हमें अभी नहीं मिल रहा है। ये जो सप्लाई वोल्टेज है वन हंड्रेड एट्टी वोल्टेज वो हमें मिलता है ई टी ट्रांसफार्मर से। तो फ्रेंड यहाँ पे वन हंड्रेड एट्टी वोल्टेज हमें ठीक से नहीं आ रहा है, तो आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे कभी थोड़ा सा वोल्टेज शो कर रहा है और कभी चला जाता है, ऐसा हो रहा है अप डाउन।
तो फ्रेंड इस तरह का प्रॉब्लम होने का जो कारण होता है ज़्यादातर जो 180 वोल्ट सप्लाई का जो फिल्टर कैपेसिटर है वो ख़राब होने से, वो कमजोरी होने से ऐसा प्रॉब्लम होता है। ये जो वायर है इस वायर की मदद से ही हमारा सीआरटी बोर्ड का सप्लाई मिलता है ग्राउंड और एस प्लस सप्लाई और 180 वोल्ट। जो 180 वोल्टेज का सप्लाई को फिल्टर करने के लिए जो कैपेसिटर लगे रहते हैं ten M F D twenty two hundred fifty voltage का, वो कैपेसिटर प्रॉब्लम होने से ऐसा होता है। तो फ्रेंड 180 वोल्ट सप्लाई कहाँ से आता है ये देख लेते हैं। ये एस प्लस सप्लाई है जो ईस्ट से आता है, एस प्लस सप्लाई ये, और यहाँ पे है 180 वोल्ट सप्लाई यहाँ से और यहाँ से। तो फ्रेंड ये जो 180 वोल्ट सप्लाई का वायर है इसका कनेक्शन हुआ है हमारा एस एम पी का आउटपुट पॉइंट से। तो फ्रेंड 180 वोल्ट सप्लाई हम चेक करने से जो पता चला जो आउटपुट ट्रांसफार्मर है S M P S M P transformer से आउटपुट हो रहा है जो सी आर टी बोर्ड के लिए 180 वोल्ट सप्लाई। तो फ्रेंड ये जो 180 वोल्ट सप्लाई ज़्यादातर टीवी में मिलता है ये ई टी ट्रांसफार्मर से, लेकिन इस टीवी में हमें मिल रहा है एस एम पी ट्रांसफार्मर से। तो हमें यहाँ पे सप्लाई वोल्टेज एक बार चेक करके देखना होगा एस एम पी ट्रांसफार्मर के पास 180 वोल्टेज ठीक से आउटपुट हो रहा है क्या नहीं। तो यह है ग्राउंड। तो, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सप्लाई वोल्टेज यहाँ पे भी ठीक से नहीं मिल रहा है, अप डाउन हो रहा है ज़्यादा कम। और ये E T supply 110 voltage, तो ई टी सप्लाई ओके है, लेकिन जो 180 वोल्टेज सप्लाई हमें ठीक से नहीं मिल रहा है। तो इसलिए हमें सबसे पहले यहाँ पे कैपेसिटर चेंज करके देखना होगा। तो फ्रेंड यहाँ पे जो कैपेसिटर है फिल्टर कैपेसिटर, इसको चेंज करने के बाद भी हमारा सप्लाई वोल्टेज ठीक नहीं हुआ। तो हमें यहाँ पे जो Diode से ये सप्लाई आउटपुट होता है एस एम पी ट्रांसफार्मर से, उसको चेंज करके देखना होगा नेक्स्ट। तो फ्रेंड यहाँ पे है 180 वोल्ट सप्लाई का फिल्टर कैपेसिटर, ये है वो कैपेसिटर। तो फ्रेंड इस प्रॉब्लम के लिए हमें फर्स्ट टाइम इस फिल्टर कैपेसिटर को चेंज करके देखना होगा। तो फ्रेंड ये है वो कैपेसिटर, इसको सर्किट से निकालना होगा। ये है वो कैपेसिटर।
तो फ्रेंड आप देख सकते हैं यह है वो कैपेसिटर जिसको मैंने सर्किट से निकाल लिया, ख़राब होने का संभावना है। Ten M F D two hundred fifty voltage का है कैपेसिटर। तो फ्रेंड मेरा पास अभी twenty two M F D two hundred fifty voltage का कैपेसिटर है, इसको मैं अभी यहाँ पे लगाऊंगा। और यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा सकते हैं, ज़्यादातर टेन एम एफ डी रहते हैं, लेकिन यहाँ पे two twenty two M F D capacitor भी यूज़ होता है, टू हंड्रेड फिफ्टी वोल्टेज का जो कैपेसिटर है। तो फ्रेंड इसका मतलब है टेन एम एफ डी कैपेसिटर के जगह पर आप twenty two M F D capacitor लगा सकते हैं, जो टू हंड्रेड फिफ्टी वोल्टेज का होना चाहिए, नो प्रॉब्लम। वो कैपेसिटर भी ज़्यादातर टीवी में भी यूज़ होता है, तो यहाँ पे लगा सकते हैं इसको। तो फ्रेंड इसको लगाने के बाद हम फिर से एक बार इसका सप्लाई वोल्टेज चेक करके देखेंगे क्या हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ क्या नहीं। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा सप्लाई वोल्टेज ओके हो गया, 188 वोल्टेज आ रहा है अभी, वो फिक्स्ड हो गया। इसका मतलब हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, वोल्टेज का जो प्रॉब्लम थी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सप्लाई वोल्टेज ओके, आप ज़्यादा कम नहीं हो रहा है। तो चलिए अब मैं टीवी का पिक्चर चेक करके देखते हैं जो पिक्चर का जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हुआ क्या नहीं। तो टीवी का पावर तो ऑन हो गया और आप देख सकते हैं हमारा पिक्चर का जो प्रॉब्लम थी वो बिल्कुल ठीक हो गया है, ओके, बिल्कुल ओके। थैंक यू दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए, और अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह वीडियो मैं हर तरह लाता रहता हूँ।